आज मुझे किस चीच के बारे बताना है एक पोटेबल साउंड है जो कि JBL का है और यह JBL का साउंड बहुत ही पोटेबल है आप कहीं भी लिया सकते हैं कहीं भी यूज़ कर सकते हैं और कभी भी बैटरी बैक दम एक नमबर रिकमेंट है कि आप अपको पूरा देखें और आपको पता चले कि पोटेबल लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए नहीं चाहिए सबसे खास बात कि उसको बेस साउंड एक नमबर मैंने किसी से कंपेयर नहीं क्या मैंने अपना रिवीउदु दूँगा और मैं आप यह एमजॉन से मैंने खरीदा थे जेवील का गो पोटेबल साउंड है तो इसे अन्बॉक्स करते हैं दिखाते हैं इसके अंदर क्या है इसको बगर नीसे रखते हैं और इसमें दिखाते हैं क्या है जैसे कि जेवील का गो साउंड है यह प्लूटूथ स्पीकर का है तो इससे दिखाते हैं अब को अंदर यह देखो जुसका ब्रैंड लोगो जेवील इसके अंदर साइद में भी ऐसेश्रीज होगी कितना पोटेबल है इतना कलर इतना इसका मतलब यूनिक बना गया है यह कुछ इसकी इंफर्मेशन बगरा है यह जेवील का ब्रैंड है यह अनौफ है ब्लूटूथ वाल्यूम बढ़ाने का घटाने का माइक भी है अब इसके अंदर हम देखते हैं इसके अंदर क्या है यह इसकी data केबिल है जिससे आप चार्ज अगरा कर सकते हैं इसकी इसकी मैनुवल बुक्स है जिसमें इसकी इंफर्मेशन रहती है किसे उस्केथे चला सकते हैं कैसे चला सकते हैं कैसे कारी इसका बैटरी पेकप चार्जिंग एक 1.5 आउर्स का मतलब देट घंटे में यह चार्ज जाता है फुल और आप्रॉक्स 5 गंटे च्ला सकते हैं इसके आप गानेवाने से सब्सक्राइब दियक कर अच्या en हैं जो हर्मन कंपनी की होएिं इसका है जो इसका कलर और है रेड ब्यूटी चार्जिंग और यह माइक है तो हम इसे कनेक्ट करके दिखाते हैं आपको किसका साउंड कैसा है और इसकी क्या क्वालिटी है तो इसे फिर हम अब भी फोन से कनेक्ट करते हैं यह जो पाउर आफ वाला बटन है इसको एक बार प्रेस कर दीजिए यहां जाए और उसके बाद आपको यहां से जब यह अन होने के बाद आपको यह ब्रूट बटन एक बार फिर से प्रेस कर दो इससे यह सर्चिंग में चला जाए जो मतलब सर्च करने लिगे ब्लूटू तो इस फोन में हम एक बार कनेक्ट करते हैं जिसका आ रहा है जेबिल गो तो इसे टैप टू पेयर कनेक्ट हो गया है वाइस भी कनेक्ट हो गया म्यूजिक मतले कनेक्ट हो गया कनेक्ट होने के बाद यह जो यह जो लाइट है यह एक बार ब्लिंग पहले ब्लिंग करती है तो अनकनेक्ट रहता जब यह कनेक्ट रहता तो यह ब्लिंग नहीं करती ह तो देखी जैसा कि देख रहें इस्टे हो गई है तो इसके बाद हम इसे सॉंग का नाम जैसे कि मैं अपने इससे कनेक्ट हो गया कनेक्ट होने के बाद इसका साउंड सुने जब जब सांसे भरता हूं तेरे दिल की कलियों से मैं हर रोज गुजरता हूं जवा के जैसे चलती जुसकी बेस क्वालिटी है बहुत ही बैस्ट है और इसका साउंड जो क्वालिटी वह भी बैस्ट है इसका प्रेस करने के बाद यह आफ हो जाता है तो जैसे कि देखरें कि आप जो लाइट वह अब नहीं जल रही है आप नहीं ब्लिंक कर रही है नहीं दिख रही है तो यह आफ हो चुका है तो जो इसका रिव्यू था कुछ ऐसा ही था और में भी आपको अच्छा लगा हो आई होप आप लोग यह वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी तो इस वीडियो को लाइक करें हमें कमेंट करके बताएं कि वीडियो आपको कैसी लगी तो मिलते हैं नेक्स टॉपिक में नेक्स वीडियो के साथ तिल दैन बाबाई